नमस्कार सभी को, ये आपके लिए सितंबर महीने के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स हैं और सभी करंट अफेयर्स आपके लिए MCQ क्वेश्चन बना के दिए गए हैं ताकि आपको एग्जाम की तैयारी में कोई प्रॉब्लम ना आए। तो आइए शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने दक्षिण एशियाई फुटबॉल महासंघ महिला कप 2022 का खिताब जीता? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, बांग्लादेश ने। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुपया व्यापार के लिए आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की मंजूरी पाने वाला देश का प्रथम बैंक कौन सा बना है? अगर आपको आंसर पता है तो आप बता सकते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option A, UCO bank. Next question है, अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में इनमें से किसे दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? वेरी इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन कीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आशा पारेख जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में देश का पहला संशोधित जैव गांव स्थापित किया गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, त्रिपुरा में, और ये त्रिपुरा का दसपारा गांव है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल संरक्षण और संचयन के उद्देश्य से भारत सरकार द्वारा शुरू की गई अमृत सरोवर योजना में सबसे पहले स्थान पर कौन सा राज्य रहा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, उत्तर प्रदेश। और अमृत सरोवर योजना के तहत उत्तर प्रदेश ने आठ हज़ार चार सौ बासठ झीलों का निर्माण किया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ यानी ए I F F के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो सही उत्तर हो जाएगा option C, Kalyan Chaubey. Next question है, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, चौदह सितंबर को, क्योंकि चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को ही हिंदी को राजभाषा का आधिकारिक दर्जा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुब्रतो कप अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट 2022 का आयोजन कहाँ हुआ? अगर आपको आंसर पता है तो आंसर दीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, नई दिल्ली में। आपको बता दें कि ये टूर्नामेंट 6 सितंबर से 13 अक्टूबर तक खेला जाएगा और यह इसका इकसठवां संस्करण है। आपको बता दें कि इसका उद्घाटन प्रथम बार 1960 में एयर मार्शल सुब्रतो मुखर्जी द्वारा किया गया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये कल्याण चौबे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही की लॉन्च पुस्तक साइंस बिहाइंड सूर्य नमस्कार का विमोचन किसने किया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, मुंजपारा कालू भाई ने। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो यानी एन सी आर बी की ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार देश का सबसे सुरक्षित शहर कौन सा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option D, Kolkata. Next question है, भारतीय आर्मी के चीफ जनरल मनोज पांडे हाल ही में किस देश के जनरल के पद पर नियुक्त हुए हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, नेपाल देश के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरकारी स्कूल की छात्राओं को उच्च शिक्षा प्राप्त कराने के लिए पुधुमाई पेन नामक योजना की शुरुआत किस राज्य ने की है?
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, तमिलनाडु सरकार ने। और आपको बता दें कि यह योजना कक्षा छः से बारह तक की छात्राओं को प्रति महीना एक हज़ार रुपये देने के लिए बनाई गई है और इस योजना के लिए तमिलनाडु सरकार के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने छः सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए आवंटित भी किए हैं। तो आपका अगला क्वेश्चन है, दुबई ओपन शतरंज टूर्नामेंट 2022 का खिताब किसने जीता?
बाईसवां दुबई।
ऑप्शन देकर आप आंसर दे सकते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, अरविंद चिदम्बरम ने। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एशियाई और राष्ट्रमंडल खेलों के पदक विजेता बिरजू शाह का निधन हुआ है, उनका संबंध किस खेल से था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, मुक्केबाजी से। आपको बता दें कि उन्नीस सौ चौरानवे में इन्होंने राष्ट्रमंडल खेल और एशियाई खेलों में कांस्य पदक जीते। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, पाँच सितंबर को। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नुआखाई नामक प्रसिद्ध त्यौहार किस राज्य द्वारा मनाया गया या फिर मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, ओडिशा राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीरज चोपड़ा ने हाल ही में प्रतिष्ठित डायमंड लीग में कौन सा पदक जीता है? अगर आपको आंसर पता है तो बता सकते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा स्वर्ण पदक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव विकास सूचकांक 2021 की रिपोर्ट के अनुसार भारत एक सौ इक्यानवे देशों की सूची में किस स्थान पर रहा? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, एक सौ बत्तीसवें स्थान पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएस ओपन टेनिस चैंपियनशिप 2022 का खिताब जीतने वाली ईगा स्वियातेक का संबंध किस देश से है? अगर आपको आंसर पता है तो बता सकते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, ये पोलैंड से हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरुषों के फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल हॉकी विश्व कप 2023 के पंद्रहवें संस्करण की मेजबानी कौन करेगा? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, ओडिशा राज्य। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन देकर आंसर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा आंसर देने की कोशिश कीजिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, आठ सितंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का सबसे बड़ा रबर डैम कहाँ पर बनाया गया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, बिहार में, और यह बिहार के गया में निर्मित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस कब मनाया जाता है?
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी 10 सितंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय महिला पहलवान विनेश फोगाट ने विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कांस्य पदक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेंट्रल जू अथॉरिटी की रिपोर्ट के अनुसार देश का सर्वश्रेष्ठ चिड़ियाघर कौन सा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी दार्जिलिंग का जूलॉजिकल पार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंजीनियर्स दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए 15 सितंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एससीओ यानी शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की पहली पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी किसे घोषित किया गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वाराणसी को, जो कि मंदिरों का शहर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस कंपनी को राष्ट्रीय ऊर्जा अग्रणी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option A R I N L को, यानी राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व अल्जाइमर दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी 21 सितंबर को। आपको बता दें कि अल्जाइमर एक मानसिक रोग है जो कि इंसान की याददाश्त और स्मृति को कमज़ोर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रांड फाइनेंस की रिपोर्ट के अनुसार भारत का सबसे मूल्यवान ब्रांड कौन सा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा टाटा ब्रांड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक रोगी को सुरक्षित चिकित्सा उपलब्ध कराने हेतु विश्व रोगी सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी 17 सितंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अहमदाबाद के एलजी मेडिकल कॉलेज का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option A Narendra Modi medical college. Next question है, अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस कब मनाया जाता है? अगर आपको आंसर पता है तो बताइए। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी 21 सितंबर को। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 27 सितंबर को और 2022 की थीम रीथिंकिंग टूरिज्म रखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री पद के लिए कौन चुनी गई हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा जियोर्जिया मेलोनी, जो कि ब्रदर्स पार्टी ऑफ इटली की नेता हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस फिल्म को ऑस्कर अवार्ड 2023 के लिए चुना गया है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा छेल्लो शो को, जो कि एक गुजराती मूवी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व रेबीज दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 28 सितंबर को और इसकी खोज लुई पास्चर ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल की बीमारियों के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए प्रत्येक वर्ष 29 सितंबर को विश्व हृदय दिवस मनाया जाता है। इस बार विश्व हृदय दिवस 2022 की थीम क्या रखी गई है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा use heart for every heart. कई बार एग्जाम में थीम पूछ ली जाती हैं, तो इसलिए ये बताना ज़रूरी भी था।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के नए अटॉर्नी जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आर वेंकट रमणी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एयरलाइंस कंपनी इंडिगो के नए सीईओ कौन बने हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पीटर एल्बर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली में स्थित राजपथ और सेंट्रल विस्टा लॉन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा इसे अब कर्तव्य पथ के नाम से जाना जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने Dutch Formula One Grand Prix 2022 का खिताब जीता? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा रेडबुल के मैक्स वर्स्टैपन ने, और ये कुल पंद्रह में से दस रेस जीत चुके हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सितंबर 2022 में आयोजित मलेशियाई एज ग्रुप रैपिड शतरंज चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अनिष्का ब्यारा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कनाडा में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा संजय कुमार वर्मा जी को। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस नदी के लिए भारत और बांग्लादेश जल साधारण समझौते पर हस्ताक्षर हुए हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कुशियारा नदी के लिए। आपको बता दें कि इससे पिछले सभी महीनों के करंट अफेयर्स आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यूट्यूब चैनल Shiksha Meri Dost पर मिल जाएंगे, आप जा करके देख सकते हैं। और हमारे यूट्यूब चैनल Shiksha Meri Dost में आपको 400 से ज़्यादा वीडियो मिल जाएंगे, सभी टॉपिक से संबंधित वीडियो हैं, आप जा करके नोट्स देख सकते हैं ताकि आपके एग्जाम की तैयारी अच्छी होती रहे। और डेली जी के जी एस और करंट अफेयर्स पढ़ने के लिए आप हमें सब्सक्राइब कीजिए और फेसबुक पेज पर फॉलो कीजिए ताकि नोट्स और वीडियो आप तक लगातार पहुंचती रहें। धन्यवाद, पढ़ते रहिए।